पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था LAW OF ATTRACTION क्या है, LAW OF ATTRACTION के सिद्धांत को आप अपने लाइफ में कैसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अगर आप उनमें से हो जो ये सब चीज़ें पहले से प्रैक्टिस करते हो फिर भी LAW OF ATTRACTION आपके लिए काम नहीं करता, आप जो चीज़ चाहते हैं वो आपकी तरफ मैनिफेस्ट नहीं हो रहा है, तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कौन सी वो गलतियां हैं जो आपके गोल को आपकी तरफ आने से रोक रहा है, कौन सी वो गलतियां हैं जो आपको नहीं करनी है। इसको हम तीन स्टेप में समझेंगे। नंबर वन, आप जब विजुअलाइज करते होंगे तब आप फ्यूचर में करते होंगे। मेरा मतलब यह है कि अगर आप ऐसे विजुअलाइज करते हो कि अगर मेरे पास इतना पैसा होगा तो मैं ये खरीदूंगा, अगर मेरे पास ये गाड़ी होगा तो मैं वहाँ जाऊंगा, जब मेरे पास बंगलो होगा तब उस बंगलो का कलर ऐसा होगा, ये अगर मगर काश, ये सब वर्ड जब आप सोचते हो तब कहीं ना कहीं आपको अपने आप में डाउट होता है कि आप वो चीज़ मैनिफेस्ट नहीं कर पाएंगे। ये अगर मगर काश, ये सब वर्ड कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि आपको जो चाहिए आपको उसमें भरोसा नहीं है। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आपको जो चाहिए आपको क्रिस्टल क्लियर होना पड़ेगा। तो जब भी आप एफर्मेशन प्रैक्टिस करो, विजुअलाइज करो, तब प्रेजेंट मोमेंट में रह के करो। मेरे पास इतना पैसा होगा तो मैं ये करूंगा, ये सोचने के बजाय आप ये सोचो कि मेरे पास इतना पैसा है और मैं वो लाइफ जी रहा हूँ, मेरे पास वो गाड़ी है और मैं वहाँ पे जा रहा हूँ। आपका बॉडी एटम्स और मॉलिक्यूल्स का एक गुच्छा है। आप अगर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखेंगे तब आप देख पाएंगे कि आपके बॉडी का हर एक मॉलिक्यूल एक फ्रीक्वेंसी पे वाइब्रेट कर रहा है। जब आप शरीर छोड़ते हैं तब भी आपके बॉडी का हर एक मॉलिक्यूल एक फ्रीक्वेंसी पे वाइब्रेट कर रहा होता है। शरीर के साथ साथ आप जो मैटर अपनी आंखों से देख रहे हैं वो एक एनर्जी है और उसका सोर्स एक वाइब्रेशन है। इसको थियोरेटिकल फिजिसिस्ट स्ट्रिंग थियरी कहते हैं। तो आप जब किसी चीज के बारे में सोच रहे होते हो तब आपके बॉडी का मॉलिक्यूल उस चीज के वाइब्रेशन का जो फ्रीक्वेंसी है उस फ्रीक्वेंसी पे वाइब्रेट करने लगता है। और जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जब आपका फ्रीक्वेंसी और उस चीज का फ्रीक्वेंसी मैच होता है तब वो चीज आपकी तरफ मैनिफेस्ट होने लगता है। लेकिन जब आप अपने गोल के बारे में फ्यूचर में विजुअलाइज करने लगते हो तब वाइब्रेशन का फ्रीक्वेंसी मैच नहीं होता, क्योंकि आपके अंदर डाउट रह जाता है। तो इसके लिए आपको प्रेजेंट मोमेंट में रह के उस चीज को विजुअलाइज करना पड़ेगा। नंबर टू, आप प्रेजेंट मोमेंट में रह के उस चीज के बारे में सोच तो रहे हो लेकिन आप कंफ्यूज्ड हो आपको क्या चाहिए। पहले आप विजुअलाइज करते हो आपको दस लाख रुपए चाहिए। जब आपको दस लाख रुपए नहीं मिलता तब आप सोचने लगते हो कि चलो पाँच लाख रुपए मांग लेते हैं, ये तो कम है, शायद मिल जाएगा। आपको ऐसा नहीं करना है। आपको बता दूं, इस यूनिवर्स के पास किसी भी चीज के लिए लिमिट नहीं है। आप जितना मांगोगे उतना पाओगे। इस यूनिवर्स के लिए आपको दस रुपए देना जो बात है, आपको दस करोड़ रुपए देना वही बात है। एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ समझते हैं।
दो सेकंड के लिए मान लो आपके पास एक भी पैसा नहीं है और आपको दस रुपए चाहिए किसी काम के लिए तो ये दस रुपए मैनेज करना आपके लिए कितनी बड़ी बात होगी। कुछ ही मिनट या एक दो घंटे में आप दस रुपए अरेंज कर ही लोगे, क्योंकि आपको भरोसा होता है कि दस रुपए है, कहीं ना कहीं से तो आ ही जाएगा। ये कुछ और नहीं है, ये LAW OF ATTRACTION ही है, क्योंकि आपका बिलीफ इतना स्ट्रांग होता है कि कुछ ही घंटों में वो अमाउंट आपके हाथ में आ जाता है। तो इसीलिए आप अगर दस रुपए मांगो या दस करोड़, आपको क्लियर होना पड़ेगा आपको कितना चाहिए। जितना क्लियर आपका गोल होगा उतनी जल्दी आप उसको अपनी तरफ मैनिफेस्ट कर पाओगे। ऐसा नहीं कि दस लाख रुपए मांगा, अगर नहीं मिला तो पाँच लाख रुपए पे आ गए। आपने तो ये फेमस डायलॉग सुना ही होगा, अगर किसी चीज को शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात तुम्हें उससे मिलाने की कोशिश में लग जाती है। शिद्दत का मतलब ये नहीं आज आपको ये चाहिए कल आपको वो, आपको क्रिस्टल क्लियर होना पड़ेगा आपको क्या चाहिए। अर्जुन ने जैसे लक्ष्य भेद किया था वैसे ही आपको जो चाहिए आपको उसको अपने लाइफ का एम बनाना पड़ेगा जब तक वो मिल नहीं जाता। एक स्टडी में ये पाया गया है कि हमारे दिमाग में पूरे दिन में सिक्सटी थाउजेंड से भी ज़्यादा थॉट्स आते हैं और उनमें से 95% थॉट्स हमारे पास्ट से जुड़ी हुई है। तो क्यों ना हम हमारे पास्ट में जो हुआ वो सोचने के बजाय प्रेजेंट मोमेंट में रह के उस चीज़ के बारे में सोचे जो हमको चाहिए। ये एकदम से नहीं होगा, इसके लिए आपको बहुत प्रैक्टिस करना पड़ेगा। अगर आपको जानना है वो कैसे करना है तो आप कमेंट में बता सकते हो, मैं इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊंगा। नंबर थ्री, इस छोटी सी बीज को देखो, कितना कमाल है ना। इस बीज के अंदर एक बड़ा सा पेड़ छुपा हुआ है। क्या देखने से लगता है इस छोटे से बीज ने अपने अंदर इतना बड़ा पेड़ छुपा के रखा है? इस बीज को अगर आप कूड़े में फेंक दोगे तो क्या इससे पेड़ आएगा? बिल्कुल नहीं। इस बीज को उपजाऊ जमीन में बोना पड़ेगा, उसका देखरेख करना पड़ेगा, उसके बाद ही टाइम के साथ साथ उस बीज से एक पेड़ आएगा। ऐसा नहीं उस बीज का एक दो दिन देखरेख किया, उससे पेड़ नहीं आया तो उसको जमीन से निकाल के फेंक दिया, तब तो पेड़ आने से रहा। वैसे ही आपका गोल है, एक दो दिन आपने विजुअलाइज किया, मेडिटेशन किया, एफर्मेशन प्रैक्टिस किया और अगर रिजल्ट नहीं आया तो डीमोटिवेट होके आप अपने गोल पे काम करना छोड़ देते हो। ऐसा आपको नहीं करना है। आपको अपना गोल डिसाइड करने के बाद आपको हर रोज उस पे काम करना है और धीरे-धीरे आपके बॉडी से उस चीज के फ्रीक्वेंसी पे वाइब्रेशन रिलीज होगा जो उस चीज को आपकी तरफ अट्रैक्ट करेगा। बाकी अगर आपको जानना है LAW OF ATTRACTION काम कैसे करता है तो उसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो बना चुका हूँ। लेफ्ट वाले वीडियो पे क्लिक करो, आप उस वीडियो पे पहुंच जाओगे। आज के लिए इतना ही, see you in the next video.